तो संडे को आज मतलब साफ सफाई बाहर कर दिये हैं और यहां भी सब कुछ हो चुका है और हम पना रहे हैं चाय तो मॉर्णिंग की चाय है अभी बच्चे सो रहे हैं तो चाय तो हमारी पक चुकी है अब गयस को आफ करेंगे और दिखाते हैं आपको सारी क्लीनिंग हो चुकी है कि कल का दूद इतना बच गया थो मैंने घ्लास में खाली करके रख दिया है धक देते हैं कटोरी से अब देखते हैं इसका कुछ क्या कच्चा ही प्रयोग मिलाया जाएगा कि कुछ बनेगा या फिर अंकृत किया जाएगा इसका कोई भी डिशाइड नहीं है तो चलिए इसको साइड में रखते हैं और हम चलते हैं अभी चाय पीने के लिए और हमारी साफ सफाई दिखी ये कटल सेटरेडे था तो सेटरेडे को रात में हमने बनाया था खिचडी वे मिलियोग को संदे साथ मैंने सोचा कि चलो कोई जल्दबाजी नहीं है सुछा साफ कर लेंगे तो बरतंग मैंने साफ कर दिया है और देख सकते हैं आप लोग कि तुम सब क्लीन हो चुगा है साफ सफाई बाहर का भी दिखा देते हैं आपको यह देखिए बाहर भी साफ हो गया है जाड़ों कुछा सब कुछ हो चुका है गमले को हमने साइड में कर दिया है जगह चेंज कर दे रहते हैं वह धूप की वजएसे जैसे धूप होती है उसी वजएसे इधर उधर कर देते हैं क्योंकि कोई कोई पौधा ऐसा है ना कि दूप बहुत जादा दूप लगती है तो मुर्जा जाते हैं तो आद दो तीन दिन से मौसम ठंडा है तो कल जो है इस तरह से कर दिया गया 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 तो साफसफाई हो चुकी है बाहर भी और अभी पहुने आठ बजे का ट लेकिन लेट से उठे हैं सोगय पता ही नहीं चला टे देखे तो काफी लेट हो ही गया है तो और मौसम भी तेक साफसरा था तो मुर्जा भी अधिक पर पिनिश कर लेते हैं फिर उसको बात नहाते हैं क्योंकि नहाने कबाद काम करने कितना धूल धुकड यहां सब रहता है ना कि नहाने के बाद फिर जाड़ उपचा करने को मन में ही करता है तो चलिए अब चाई पी लेते हैं फिर मिलते हैं थोड़ी देर में आप लोगों से की बंद कर दें लाइट आफ कर दें क्योंकि भी लाइट की ज़रूत नहीं है और यहां लॉवी की भी लाइट को आफ कर दें चल रहा है चाई पीने के लिए अब आप कि अब कि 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 क झाल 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 पुजा पाठ भी हो चुकी है और अब चल रहे हैं बनाने के लिए कुछ नास्ता तो चलिए और यह जो तॉलिया टंगी रहती है यह हाथ पुछने के लिए है यहीं टांगे रहते हैं जो मेरे वीडियो में एक सर देखता है चलिए मोबाइल को लगाते हैं इस्टैंड पर और बनाते हैं हलूवा नास्ते में हलूवा बनाएंगे जय हनुमान ग्यान गुंसा है कुमान नास्ते में ग्यान जोग्यान अभाएंग क्ष Lag eerste ट्यान क्ष्ज बनाएंगे कि आ सकते हैंगे अभीऑ बनाएंग हुआ तो फ्रैंड्स अब हल्पा बनना हो गए कैंसिल्क और अब बनने जा रहा है ब्रेड और चाय दालेगी और ब्रेड़ हलुआ कैंसिल्क लग और शुत्कर टायेगा हलुआ कैंसिल्क। जब तक चाय बन रही है और प्रेड लेने के लिए तब तक मैंने सोचा कि आप लोगों को मौसम का हाल बता देते हैं चलिए च्छत प्या गए हैं आपको दिखाते हैं मौसम तो ठंडी ठंडी हवाय चल रही है ठंडी ठंडी हवा चल रही है मौसम इस तरह से है सुहाना मौसम से लिए बाएक कमेरा करके दिखाते हैं और हवात बहुत अच्छी चल रही है आज संडे था तो मैंने उठाया भी नहीं कि तो संडे ता मैंने सुचा कि आप सो रहे हैं है तो पोने जगाया नहीं और मैं उठी के मैं भी बहुत थोड़ा लेट आज उठी थी जब बाहर निकली मैंने सोचा कि देखें धूप निकली होगी तो सूरी भगवान के दर्शन कर लेते हैं तो देखें तो बादल था मौसम काफी अच्छा लग रहा था तो मैंने सोचा कि चलो फिर जाड़ू लगाए पूछा लगाए फिर उसके बाद नाहाए दोए साब पूजा पाठ सब कुछ हुआ उसके बाद मैंने सोचा कि चले आज नास्तें बना देते हैं हलुआ वैसे ज़्यादा किसी को पसंद नहीं बहुत थोड़ा-थोड़ा होगा तो मतलब की माना कर दिया तो फिर मैंने सोचा कि प्लेट हो जाएक आप चल रहे हैं नीचे क्योंकि मैंने सोचा कि चले आप लोगों को दिखा दे मौसम का बहुत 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 अच्छा लग रहा है यह मौसम और ठंडी-ठंडी हवा ना गर्मी ना कुछ आप ताके ले तो इसलिए जो है चाय रखके आए चाय पक रही है नीचे चलते हैं नीचे वरना मेरी चाय भी जल जाएगे ही वहन के चकर में अभी रिल्स वगएरा सूट करने का मौका तो नहीं है क्योंकि अभी काम है खाना भी बनाना है और खाने में आज बनाएंगे चने, स तो अभी मैं च्छत से नीचे आ चुकी हूँ क्योंकि मैं चाय रखकर चले गई थी च्छत पर मौसम पाफी अच्छा हो रहा था तो मैंने सुचा कि थोड़ा सा टाहल घूम लूँ और थोड़ी दियर मैंने टहला घूमा और आप लोगों से से बाते करें और फिर अभी आ चुकी हूँ नीचे और को छोटे मोटे सामान खतम हुए थे तो वही मैंने मंगवाया है अभी थायले में ही है उसे खाली करूंगी बाद में सबसे पहले मैं ब्रेट सेखती हूं और बच्छों को नास्ता देती हूं खुद भी करती हूं क्य जीजेगा फिर मिलेगी नेशनी